बिसमिल्लाहिर रह्मानुराहिम असलाम वालेकुम मैं हूं मुहम्मद रहीद रजा और आप देख रहे हैं आप अपना चैनल इलम की खुश्वू लास्ट वीडियो में हमने 10th क्लास के Mathematics के Chapter 3 की Exercise 3.4 का 1st question का 1st part complete किया था Complonendo Componendo C for Componendo and D for Deponendo Theorem तो यहां पर हम इस यहां पर यूटलाइज करते हैं तो वह आता है 2A प्लस 9B प्लस 2A माइनस 9B और 2A प्लस 9B माइनस 2A माइनस 9B इसी दरा 2C माइनस 9D और 2C प्लस 9D माइनस 2C माइनस 9D अब 2A प्लस 9B प्लस 2A माइनस 9B हमने ब्रेकेट्स को खोल दिया और 2A प्लस 9B माइनस 2A अब यह माइनस और यह माइनस दोनों मुल्टिप्लाए होगे प्लस होगे तो प्लस 9C माइनस 9C माइनस माइनस यह माइनस और यह माइनस प्लस होगे प्लस 9D अब यहां पे 2A और 2A दुने प्लस में है 9B प्लस में 9B माइनस में यह कैंसल हो गया यहां पे 2A प्लस में और 2A माइनस में इसी तरह यहां पे 9D प्लस में 9D माइनस में तो यह कैंसल हो गया 2C प्लस में और 2C माइनस में तो यह कैंसल हो गया बात कि हमारे पास पाछी है 2 A प्लस 2 A तो यह आगया 4 A अबर और यहां पे 9 B प्लस 9 B तो यह 18 B इकवल टू यहां पे 2 C और 2 C दोनों प्लस में हैं तो यह 4 C आगया और यहां पे 9 D और 9 D दोनों प्लस में हैं तो यह 18 D आगया अब हमने cross multiplication करनी हैं तो यहां पर 18 प्लस में हैं मुल्टिप्लाइबारा दूसरे दर जाए कि यह डिवाइड हो जाएगा तो यहां देगा 18 a और 18 b लेकिन इसके साथ 4 था 4 को हमने दूसरे दर ले गए तो वह आ गया 4c over 4d यहां पर 4 multiply था दूसरे जागी है डिवाइड हो गया तो 18 के साथ 18 कैंसल होगे 4 के साथ 4 कैंसल होगे तो हमारे पास आगया a over b equal to c over d यहां पर लिख लिख लेता हूँ शार्ड ए ओवर b equal to c over d तो इसका मदल भी यह है कि a ratio b equal to c ratio d तो यहां का answer आ गया तो यह question पर स्टार में हमसे पूछा गया था तो question 1 का part 2 भी complete हुआ अगर आपको वीडियो प्सान दाए तो like कीजिए subscribe कीजिए इमेल जे इंशाला नेक्ट वीडियो में नेक्स्ट के साहत तब तक के लिए रहा फेस्ट